नागरिकता संशोधन अधिनियम के खिलाफ देश भर में उग्र हिंसक प्रदर्शनों के मामले सामने आ रहे हैं। पूर्वोत्तर के राज्यों से शुरू हुई हिंसा की लपटें अब उत्तर प्रदेश में भी पहुँच गई हैं। प्रदेश के अलग अलग जिलों में हिंसक झड़पों के मामले सामने आ रहे हैं। सोशल मीडिया साइट्स पर नागरिकता कानून को लेकर गलत गलत अफवाहें फैलाई जा रही हैं, जिसकी जद में आकर लोग हिंसक प्रदर्शन पर उतारू हो रहे हैं। ऐसी ही हिंसा की लपेट में पूर्वी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई जिले आ गए हैं। अफवाहों को रोकने के लिए स्थानीय प्रशासन अब सतर्क हो गया है, इसलिए संवेदनशील जगहों पर इंटरनेट बैन कर दिया जा रहा है। उत्तर प्रदेश के मेरठ,गाजियाबाद, मुजफ्फरनगर, अलीगढ़, बरेली, प्रयागराज और संभल जिलों में इंटरनेट की सेवाएँ 24 घंटे के लिए बंद कर दी गई हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गुरुवार देर रात यूपी में कानून व्यवस्था के मद्देनजर राज्य के सभी डीएम और एसएसपी के बैठक ली। ये बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई और सीएम योगी ने लखनऊ में हुई हिंसा पर भी प्रशासन से सवाल किया, साथ ही शुक्रवार की रणनीतियों पर चर्चा भी की। लखनऊ में इंटरनेट सेवाएँ कुछ इलाकों में बंद कर दी गई हैं। प्रयागराज में शुक्रवार सुबह 10 बजे तक के लिए इंटरनेट पर बैन लगाया गया है। वहीं मेरठ की बात करें तो यहां पर भी अगले 24 घंटे तक इंटरनेट सेवाओं पर रोक लगाई गई है। वहीं गाजियाबाद में गुरुवार रात 10 बजे से शुक्रवार रात 10 बजे तक इंटरनेट की सेवाएँ बंद रखी जा रही हैं। अलीगढ़ में इंटरनेट सेवाएँ 20 दिसंबर की मध्य रात्रि 12 बजे तक के लिए रोक दी गई हैं। बीते चार दिनों से अलीगढ़ में इंटरनेट सेवाएँ बंद हैं। वहीं बरेली की बात अगर करें तो बरेली में 21 दिसंबर की रात 11 बजे तक इंटरनेट पर बैन जारी रहेगा। लखनऊ में हिंसा भड़कने के बाद सीएम योगी ने अधिकारियों के साथ अहम बैठक ली। बैठक के बाद योगी आदित्यनाथ ने यह भी ऐलान किया कि प्रदर्शन के नाम पर हिंसा की इजाजत कतई नहीं दी जा सकती। हम उपद्रवी दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेंगे। जो भी हिंसा का दोषी होगा उसकी संपत्तियाँ तक सीज कर दी जाएँगी। इससे हिंसा में हुई क्षति की भरपाई की जाएगी।